नमस्कार आप देख रहे हैं भारत नियूस टीवी खबरों की परताल आपकी साथ में हुआन्शूख खबरों का रुख करते हैं वीक एर संस्ता द्वारा प्रोजेक्ट प्रगती मुहिम के तहत आज से सहरी छेत में पौधर ओपन स्कारिक्रम की शुरुवात की गई परतेक रभीवार सुबह संस्ता के द्वारा सहरी छेत के महलों में पौधर ओपन किया जाएगा ताकि आने वाले दिनों में बर्ते पर्यूशन के बीच सहरे वाश्यों को स्वच्छ हुआ मिल सके आज मानिक सरकार काली बारी महले में दर्जनों पौधे लगा कर उसकी सुरुक्षय के लिए एकोबियन से घेरबंदी कर दिया गया संस्ता के सचीव अंकुर सिना ने कहा कि कुरोना काल में ओक्सिजन की काफी कमी रही पेड़ को अधे से हमें स्वच्छ अक्सिजन प्राप्थ होता है रही संसा के उपाध धच्च रवी बासाक ने कहा कि मैदानों में काफी पेड़ रहते हैं मैदान से हट कर वैसे महलों में पौधार उपन किया जा रहा है जहां पेड़ पहुधे कम हैं ताकि अन्य लोगों को भी स्वच्छ अक्षिजन मिले। पौधर ओपन कारें में कोशियस्ट, रवी, नीरच, अंकुर, स्नेहल, राजीव, सिता भगत, नितेश, नितेश चूबे, अभीशेक, कोल्डन, कौरव, अंकित, रिशान्थ, रिशीव्यर, परकास, ललितादी मौजूद थे। प्रोजेक्ट प्रकर्ती एक स्टार्ट किया गया मुहीम, जो कि हर अविवार, हर महलने में जा जाके हम लोग प्लांटेशन करेंगे, और आज हम लोग मानिक सरकार महलने में प्लांटेशन करा, अभी तक हम लोगोंने 11 प्लांट रहागा, आगे भी ज़री गएगा? जी, हर संडे संडे ये मुहीम चलेगा, लेकिन हम लोग डिसकस कर रहे हैं, हो सकता, वीक में हम लोग 3-4 दिन ये करें, जब तक वारिश का मौशन में, अब क्या है उद्देश ये पाउधा लगाने का पिर लगाने का? आप लोग सब को पता है कि अभी जासा कोरोना को लेके सब एक्जम हमारी खला हुआ है और ऑक्सिजन की खमी रखी है, तो हम लोगा मीर उपदेश ये ही है कि प्लांट लगाए, गो ग्रीन, गो ग्रीन, ये मोटो हम लोगा और इस पे हम लोग अमल कर रहे हैं, परिशे ते ख्रृत कन लहात है कि इस पेड़ होता है, इस पेड़ को साइंग पर चपिर बढ़ा और तो फिलाल की बड़ी खबरों में बस इतना ही बाके की तमाम छोटी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहें ये भार्क नेउस टीवी खबरों की परतार नमश्कार